प्रेज रोड जे मसीगी मैं स्टैनली मैकवान मेरी यूटूब चैनल हिंदी गुजराती बैबस्टी मैं आपका सागते मेरी चैनल को आज अभी इसी वक्त आप सब्सक्राइब कर लिजेग और प्रमेस्वर के ज्यान में आप बढ़ते जाओ क्या शेतान आसमान में रहता है जिसे दूसरा आसमान कहते हैं क्या वहाँ पर रहता है कुछ वक्त पहले की बात है प्रमेस्वर के एक बहुत बड़े दास होगे जिनका नाम बहुत बड़ा था आज तो इस धर्दी पर नहीं है आज उनका बेटा जो है वह कलिस्या चिला रहा है लेकिन यह मैं जिनकी बा कि एक बार सरग उताय क्रिंद याख और मेरी आत्मा निकाल कर वह मुझे सरग में लेकर गये लेकिन जर्च में जहा रहे थे तो जह पहला आसमान क्रोस किया उसके बाद जब दूसरे आसमान पर जो शैतन था कुस्ति हमकर रोक लिया और शैतन हमरे साथ लड़ाय करने लगा और सेतान हमें उपर नहीं जाने दिता था तब प्रमेसर ने मिकायल जो की प्रधान सर्ग उतेक उनको हमारे साहिता के लिए बेज दिये जब हुआ है और उन्होंने शेतन को मारना या पिटना या उनके साथ लड़ाय करना शुरू किया और हम को आज़ा कहने का यह था कि मैं प्रभुसु के सिंगासन के पास उनके चर्णों में तिन घंटे मैं बैठा रहा और फिर यह जो प्रमेसर के दास से उनको विजन हुआ उसके बाद ऐसी घटना हो गए कि उनको हाड की समस्या गए मेरे कहने का मतलब यह नहीं है कि विजन देखने के ब जाने लेकिन हाड की समस्या हो गए उनकी हाड की सरजरी भी हुई उसके बाद एक दूसरे परमेसर के बहुत बड़े दास जो इंडिया के नहें बहार के लेकिन उनकी मिटिंग चली थी मुंबई में तिन दिन के लिए मैं भी उस संगती में था और वहाँ पर यह भी परमे खड़े भी नेरे पाते थे और दो लोगों ने उनको पकड़ कर वहाँ पर खड़ा रखा था और जो परमेसर के दास बाहर से आये थे उनके उनसे बहुत बड़े चमतकार होते थे लेकिन उस वक्त उनके जिन्में कोई चमतकार हुआ नहीं और हार्ट की वज़र से ही वह के कारणी उनकी मौट वेड लेकिन उन्होंने बहुत स्पष्ट कहा है खिश्टान दूसरे आसमान में रहता है क्या सही में शेतान दूसरे आसमान में रहता है वो जानने के लिए मेरे साथ इस वीडियो में अंग तक बने रहो क्या शेतान तुस्रासमान पर रहता है वो जहां पर भी रहता है हमें उससे क्या लेना देना नहीं ऐसी पात नहीं है यह जानना हमारे बहुत ही जरूरी है वो हमारे दुस्रासमान है और हमारी उस सैतन के साथ लड़ाई है इसलिए सैतन को जानना और समझना और वो कहां रहता है वो हमारे जानना बहुत जरूरी है और वाइबल में इफिसी उसका देच्छे और उसका बारावचन हम पढ़ते हैं क्योंकि हमारा यहमल युद लहु और माज से नहीं परन्तु प्रदानों से और अधिकारियों से और इस संसार के अंदकार के हाकिमों से और उस दुष्टता के आत्मिक सेनां से है जो आकाश में है यहां पर पस्ट लिखाए कि हमारा जो यूद है वो शेतन की सेना से है उसके हाकिमों से जो आकाश में है इसका मतलब हमारा जिसके साथ यूद है वो शेतान है उसकी सेन है और वो लोग कहा पर है तो वो लोग आकाश में मतलब कि स्वर्ग में है दूसरे स्वर्ग में यही वच्चन को लेकर ज्यादा तर लोग यही समझते हैं कि शेतान वो दूसरे आसमान में या आकाश में वो रहता है दानेल जो परमेसर के बहुत बड़े भुविश्य वक्ता हो गए वो दानेल को कुछ दर्सन हुआ लेकिन दर्सन की समझ नहीं आई जब दर्सन की समझ नहीं आई तो दानेल ने परमेसर से प्राथना किम परमेसर ये दर्सन क्या कहना चाहता है इसकी समझ तो मुझे दो लेक बैशाँ लेकिन अशे करते करते-क इकईस दिन हो गए और 21 दिन हो गए तब दग गर दैने को को उत्तर नहीं रहा है लेखिए 21 दिन ऐसा हुआ कि वह के गिनार है आथने ऀ मेशन को एक विजन वा और यह विजन ने यह तो हकीकत थी कि स्वर्ग से एक स्वर्दुत आये और स्वर्दुत आये तो उनका चेहरा देकर वो प्रकास देकर वो तेज देकर ये जो दानेल है उनमें होश नहीं राट उनमें शक्ति नहीं रही वो घिर पड़े और खड़े नहीं रहे पाते थे तो स्वर्दुत ने उनको हाथ लगा क वर उनकोख खड़ाकिया और कहा की दानियल अतिप्रिय इंसान। जो प्रमेसर के लिए अतिप्रिय है डर्मत। जिस दीन तुने प्रात्रा में औरothy ऑगि उपले धर Самा मानियमें तेरा मन लगाया था और उसी दिन से तेरी प्रात्रा सुने है ते लेकिन जब मैं तेरी मेरे बिंति की खातिर में उपर से निछे आ रहा था तब ऊसके इरभान का जो राजा था उपरिधर्ती के उपर राज कर रहा था तो ऊसने 21 तक मेरे साथ लड़ाए कि हो बोपर आ गया बीच में और बीच में मेरे संद लड़ाय करने लग लग गयाग मुझे निचे नहीं आने देता था लेकिन तब परमेसर ने मिकाल को बेजा और मिकाल उसकेसाथ लगने के के लिए बैठ गया और मैं तेरी बिंति की खातिर मैं यहां पर आया हूं और हम दानियल लभी के पुस्तक में पढ़ते हैं डानियल का पुस्तक उसका दस्वात्याइक प्रबारा और तेरा वचन फिर उसने मुझसे कहा है दानियल मत डर्क क्योंकि पहले ही दिन से जब तुन और मैं तेरे वचनों के कारण ही आ गया हूं फरस के राज्य के प्रजान 21 तिन तक मेरा सामना किये रहा परांतु मिकाय जो मुख्य प्रजानों में से है वह मेरी सहायता के लिए आया इसलिए मैं फारस के राजाओं के पास रहा देखें यहां पर सर्गुतना बताया कि 21 त लेकि जब मिकाल आये तब मैं वहां से निकलाया और उसने मुझे छुडाया और मैं तेरे पास यहां पर आ चुका हूं इसलिए लोग ऐसा मानते यह वच्चन के कारण कि शेतान जो है वो दूसरे आसमान में रहता है लेकिन बाइबल हम से क्या कहता है और देखो बाइबल में वच्चन पढ़ते इफिसी उसका दूसरा दियाए और हम पढ़ते उसके पहले वच्चन से लेकर उसके छे वच्चन तक और उसने तुम्हें भी जिलाया जो अपने अपरादों और पापों के कारण मरे हुए थे यहां पर ऐसा लिखा है उसने मतलब परमेसर ने तुम हैं जिलाया के कब जिलाया तो जब तुम पापों में और अपरादों में मरे हुए थे तो आदम को कहा था लेकिन हो दो नो लेकिन उनकी मौत ने उती लेकिन परमेश्र क्या बोला जिस दिन खाऊँगे उस दिन मरोगे तो परमेस्र का कहने का मतलब है कि जिस दिन पाप करोगे पव 돌아त्मा आप के अंदर से निकल जाएंगे हैप पुरत्रात्म नीकल गए आग तो समदो कि मेरी निखाह में तुमन्रेव Tower that इंदक हो जहका。 ऑ्क ने अपराद में मुष्भ छिंडया कि पर्वेसर में फान पढ़खुनें हमको चिल अगे पढ़ता हूँ जिन में तूं पहले इस संसार की इरिती पर और आकास के अधिकार के हाकीम अर्थात उस आत्मा के अनुसार चलते थे जो अब भी आग्यान न मानने वालों में काम करता है इन में हम भी सब के सब पहले अपने सरेर की लालसाओं में दिन बिताते थे और सरीर और मन की मनसाये पुरी करते थे और लोगों के समान सोभाव ही से क्रोध की संतान थे अभी हमारे लिए प्रमे सर इसारी बाते बता रहे और आगे मैं पढ़ता हूँ परंतु प्रमे सर ने जो दया का स्वामी है उसने उस बड़े प्रेम के कारण जिस से उसने हमें प्रेम किया जब हम अपरादों के कारण मर हुए थे तो हमें मसी के साथ जिलाया अनुगरही से तुम्हारा उद्धर हुआ है और मसी इसु में उसके साथ उठाया और स्वर्गिय स्थानों में उसके साथ बढ़ाया अब यहां पर जो वच्चन मैं ने पढ़ा उसका मतलब तो ऐसा होता है कि जब हम पापों में थे अब राद में थे तब परमेसर हमको मुर्दा मानते थे लेकिन परमेशन हमको जीलाया मधा परमेसर अपने लहु दिया हमें लहु शुदि किया है पोईत्र किया जब हम रभुसु का लहु का काम करता है और हमें शुद्र करता है हमें पॉइत्र करता है और जैसे हम पॉइत्र होते तो प्रमेसर अपना आत्मा मत पॉइत्र आत्मा हमें देते जब पॉइत्र आत्मा हमारे अंदर आ जाते तो कहा जाता है कि हम जिलाएगे जो आत्मा हम खो बैठे जो आदम के जरे हम को बैठेते हैं वह आत्मा बप्तिस्मा के जरे एक बार फिर हमको मिल जाते हैं और हम वापस जिन्दा हो जाते हैं और जब हम जिन्दा हो जाते हैं तो परमेसर का वचन क्या किते हैं कि और स्वर्ग्य स्थानों में प्रभूसु के साथ हमको भी ठाक क्या बब्तिस्मा के बाद पहित्रात्मा पा लेने के बाद आप स्वर्ग में चले गए क्या परमेसर के साथ उनके सिंगासन के उपर दाहिन बढ़ बैठ गए गया नहीं हम तो इसी तरती पर है कि उन्हीं लोगों के बीच में जिसमें पहले भी जिवन जिया करते थे उन्हीं लो अब हम स्वर्गी जगा में आ गए मस्वर्ग के लोग कैसे जिवन जीते बीना पाप जिवन जीते उन्हों परमेसर के आग्याकारी लगातार करते तो हम भी जब मसी इसमें आ जाते जिलाए जाते तो हम भी क्या करते हम भी संगती में रहते हम भी पाप से दूर रहते हम भ हम मसी में आते परमेसर में आते जिलाए जाते तो अब हमारे जिन में चमतकार होना शुरू हो जाता है अब परमेसर हमारे जिन में चमतकार करते हमारी आर्थिक जरूते पूरी करते हमारी शारिरिक मांसिक जरूते पूरी करते कुछ भी हमें जरूत होती है तो परमेसर पैसो सबस्टित्व मेरा इसा हो गया पहले मुझे शब्से बेरी चली गई पहले मेरी कमाई इतनी नहीं था आप मेरी कमाई बढ़ गाए हम भूट कुछ गवाई देते अब चमत का रहोने लगते क्यों की हम स्वर्गेस्थान आगए तो सुर्गेस्थान में आ यहां परमिसर का वच्छन जो PCC के बारा में हमने पड़ा हमारा मलयुद, हाकिमों से, प्रतानों से, सेतान की सेना से, जो कहाँ पर है, जो स्वर्ग में है, जो आकाश में, तो आकाश में नहीं, मतलब उन लोगों से वो लोग लड़ाय करते हैं, जो सवर्ग में चले के, में चल गए मतलब जो जिलाए गए और जो स्वरगे स्थान में प्रभुसों के साथ पीठाए गए मतलब इसी तरती पर लेकिन अब प्रमецर का आत्मा पतु करिशा जीते, वैसे जीवन जिने लग जाते, तो इसलिए कहा गया कि मैंने तुम्हें स्वर्ग में बिठा है और उसी जगापर शैतान हमारे साथ लड़ाय करने के लिए आता है ये कोई स्वर्ग की बात नहीं है, दुसरे आसमन की बात नहीं है किसी जगापर है और यही पर हमारे लड़ाई उसे तान से होती है लेकिन जब हम मसीश समय आ जाते हैं तब शेड़ाम जो था उसे जब पाप किया तो bybel में ऐसा लिखा है कि शेड़ान को और उसके साथ जितने भी उसके साथ ही थे उससे भी को पुरुप्षिक पर गिराय गया ऐसा bybel में लि स्वर्ग पर लड़ाय हुई मिकायल और उसके स्वर्दूत अजगर से लड़ने को निकले और अजगर और उसके दूद उससे लड़े परंतु प्रबलना हुए और स्वर्ग में उनके लिए फिर जगा न रही और वह बड़ा अजगर अर्थात वही पुराना साप जो इबली को भरमाने वाला है पुरिछी पर गिरा दिया गया और उसके दूद उसके साथ गिर दिये गए अभी देखु यहाँ पर क्या लिखाए można वो शयतान वो इीबलीस जब पुर संसर को भरमाता है उसको इस को इस धरति पर फैका गया उसके दूदों के साथ है क्या लिखाए उनको स्वर्ग में जगा नहीं मिली इसका मतलब यह है कि जब शे शेतान को फैका गया उसके बाद तो उसको कभी स्वर्ग में जगा मिली नहीं तो अब उसके लिए स्वर्ग में जगा नहीं तीन स्वर्ग मतीन आस्मान है अभी उसके लिए आस्मान में जगा है ही नहीं ना वो पहले आस्मान में जा सकता है ना दूसरे ना तिसर कहीं पर भी नहीं जा सकता है जब से उसको गिरा गया तब से वो कहीं पर स्वर्ग में नहीं जा सकता है और इसलिए हमारी लड़ाई स्वर्ग में कैसे हो सकते हैं वो कहां स्वर्ग में लेकिन स्वर्ग क पर शाल की और शाल की आयो में मुझे कोई बीमारी निए ना ब्लड ब्रेसर ना डायप इस कुछ नहीं तो यहीं स्वर्गेजी जीए सब्सक्राइब बीवारी नहीं तो परमेशर ऐसा जीवन हमें देते और अगर गलती से किसी के जीवने कुछ हो गया तो एक प्राशना करो शेतान को डाटो विमारी भाग जाएगी चमतकार होता है कि पैसो की चरूब कोई बात नहीं प्राशना करो परमेशर बेज देंगे वो भी चमतकार करेंगे परमेशर लेकिन होई जाएगा तो उसे कहते स्वर्गेजियन तो इसलिए परमेशर लिखा कि मेरे तुम्हें शेतान बी है. मतलए बाकी जो लोग है जिन्नों अभी तक मन ने फिराया, वप्तिस्मा नहीं लिया, तो वो तो अभी भी इस अंसार में है, वो तो सेतन की है, उसके साथ सेतन थोड़ा लणने वाला है. सेतन हमारे जैसे लोगों के साथ लड़ेगा जो स्वर्ग में बिढ चमत्टकार होने लगे। इसलिए लिखाये कि हमारी लड़ाई शाथान से है जो आकाश में है। तो कहने का मतलब यह है कि जब हुम सवर्गिय जीतान इस अथे पर जीते हैं तब हमारी शाथान के साथ लड़ाई होता है। कि वहां पर नहीं इसी दर्थी पर हमारी लड़ा है टो फिर यूद्ण है कि उसकी रहने की जगा कहा है और वह बीम्यापको बता देता हूं कि सथान की रहने के जगा कहा है और बजन सहीदा सुरीजन गडॉ Parkinson जिवजनतू और छोटे और बड़े बड़े हैं उसमें जहाज भी आते जाते हैं अलीवयतान, जिसे तुने वहां खेलने के लिए बनाया है अलीवयतान ये लिव्यातान शब्द जो है वो हिंदी नहीं है वो इबरानी शब्द है और लिव्यातान का मतलब होता है समुन्दर में रहने वाला राक्षस मतलब ये जो लिव्यातान शब्द है वो शेतान के लिए लिखा गया गया तो शेतान कहाँ पर रहता है वो समुन्दर में रहत शेतान उपर स्वर्ग में नहीं दूसरे आसमान में नहीं शेतान जो है वो तो समुंदर में रहता है और इसलिए प्रभूस ने क्या कहा था एक वचन पढ़ते हैं मर्कुस इसका ग्यारवाद्याय और वचन तेईस मैं तुमसे सच कहता हूं कि जो कोई इस पहार से कहें कि त जो कहते है हो जाईगा तो उसके लीए वही होगा तो वहाद ऑन पर कितना स्पस्ट लिखा दिए कि जो आप उलोगिय वैसा हो जाएगा मन्लों अगर पहाड़ को हो क्या सुखरदो समंसर में शक में करो लेकिन क्या आप ने कहीं पर पढ़ा है कहीं से सुना कि कि यसी प्रमेसर के दास ने पहाड़ को उठा कर समंदर में डाला नहीं पहाड़ किस ने बनाए प्रमेसर ने बनाए तो क्या वो गलत है कि वो जहां पर है वो सही है अच्छे और वह उसके लिए अच्छी जगाए इसलिए आद तक किसी भी प्रमेसर के दास ने उस पहाड़ को हटा अब इसक्राइब लेकिन प्रभुस राया ये ऐसी बड़ी-बड़ी मुसीबते ऐसी बड़ी-बड़ी बीमार्या ऐसे बड़ी-बड़ी समस्या जो पहाड़ के समाह में इसा बोलते देखए में और क्या बोले उस समस्या को जो पहाड के समाना आग्या करो क्या करो समुंदर में जा क्यों समुंदर में और वहीं तो लिव्या था ने वहीं तो शैतान है वहीं तो समस्या लेकर आता है उसको बहुत बाहर मत निकल जहां था वहां चला जा चल निकल यहां सक तो पहाड को नहीं वो समस्या लाने वाले सेतान को बोला चलू खड़ यहां से मेरे जीवन से और चला जा तू यहां से जाओ समुंदर में पढ़के फिर एक वच्चन और पढ़ते लुका उसका सत्रा द्याई और वच्चन छे प्रभु न कहा यदि तुमको राय के दाने के बराबर भी विस्वास होता तो तुम इस तूत के पेड़ से कहते कि जड़ से उखड़कर समुंदर में लग जा तो वह तुम्हारी मान लेता तो यहां पर फिर एक बार प्रभु उसर अपने चिलो से का अगर तूम्हारे इंद जितना बड़ा पेड उतनी जड़ उसकी नीचे जमिन की गहराए में उसका उखड़ना नामुम्किन सी बात है इसलिए प्रभु सुन क्या बोला अगर आपके जिवन में ऐसी कोई समस्या हो ऐसी कोई बीमार्या हो जो बरसों से जड़ डाले हुए गहराए में उतर चुकि तो बाग समस्या को आगया करो निकली आए सकर और बाग समुधर में लग जाएगा आतंग तक सुना कि ससटान समय जैतान के रहने की जैंगां कहां पर रहता है समुंधर में रहता है औरू oh दो उसकी ज़गा है परमें शर ने चारों और रेत रखिये, बोले इससे बाहर मत आना, ये तेरी लिमिट है, शेतान आस्मान में पहले दूसरे या तिसरे किसी आस्मान में नहीं रहता है, अगर ऐसा विजन किसी को होता है तो गलत है जूट है, शेतान समुंदर में रहता है